हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, गरुड़ा कंस्ट्रक्शन का जो आईपीओ है, इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में दूसरा दिन था, कल की तारीख में है आखिरी दिन। तो इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसके अलावा Hyundai IPO की जो डिटेल्स हैं वो आ चुकी है। कल की तारीख में भी मैंने आपको अपडेट कर दिया था, मतलब वीडियो लाइव होने के बाद जो है डिटेल्स आ गई थी और मैंने साइड में आपको स्क्रीनशॉट वगैरह भी दे दिया था। तब इसकी पूरी डिटेल्स आ चुकी है, 15 अक्टूबर को ओपन होने वाला है, उसके बारे में भी जानकारी लेंगे, लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी जानेंगे। और आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी है उसकी मीटिंग हो गई है और उसका रिजल्ट भी आ गया है। तो क्या रेट कट हुआ है या नहीं हुआ है उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। उसके अलावा जो अपकमिंग आईपीओज है एनएसडीएल के साथ और किन किन को मंजूरी मिली है उसके बारे में भी जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram WhatsApp चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि छोटा मोटा अपडेट जानकारी मिलती रहे। फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाना है Angel One के साथ खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और दोस्तों सबसे पहले बात करें, दो दिन से इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर काफ़ी बढ़िया तेजी देखने को मिल रही है, या यूं कह सकते हैं इंडियन स्टॉक मार्केट वापस थोड़ा स्टेबल होता हुआ नजर आ रहा है। पर ये क्या तेजी लगातार बरकरार रहेगी? तो ऐसा अभी तो नहीं है, अभी काफ़ी असमंजस के माहौल है। इजराइल ईरान वाला वो तो आप उसको तो मान के चल ही सकते हैं। और कल किसी ने कहा था कि भाई इजराइल वगैरह के जो स्टॉक मार्केट है वो तो हाई हाई बना रहे हैं। तो देखिए ये इम्पैक्ट कैसे बढ़ेगा, इजराइल ईरान वाला अगर वॉर ज़्यादा होता है तो क्रूड ऑयल पर इम्पैक्ट बढ़ेगा। क्रूड ऑयल देखिए इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्ट करता है, तो अगर उसके भाव बढ़ेंगे या क्रूड ऑयल आएगा नहीं तो इंडियन इकोनॉमी इकोनॉमी जो है उस पर इफेक्ट पड़ेगा। इस कारण क्या है कि स्टॉक मार्केट पर भी हमें इफेक्ट देखने को मिल सकता है, तो ये इम्पैक्ट पड़ सकता है। कल किसी ने शायद सवाल किया था। और फिर क्या है कि ये अभी चाइना के मार्केट में आज की तारीख में बहुत शार्प फॉल देखने को मिला, मतलब गिरावट देखने को मिली है। जो उन्होंने पैकेज मतलब कयास लगाए जा रही कि भी पैकेज वगैरह जारी होंगे, तो शायद पैकेज वगैरह जारी नहीं हुए हैं ऐसे कुछ, और वापस चाइना के मार्केट के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले चार पाँच दिन से जो माहौल चल रहा था कि भाई इंडिया में सेल करो और चाइना में बाय करो, एफ आई आई का ऐसा माहौल चल रहा था, और वो वापस अभी थोड़ा उल्टा होते हुए देखने को मिला है। चाइना के अंदर वापस सेलिंग आ गई है, इंडिया के अंदर वापस बाइंग देखने को मिल रही है। तो काफ़ी अच्छी बात है, बट अभी हमें संभल कर रहना चाहिए। अभी भी यूएसए का इलेक्शन बाकी है, ठीक है, ट्रंप आते हैं, कमला हैरिस आती है, उस पर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करेगी। ट्रंप आते हैं तो इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए काफ़ी अच्छी बात है, और इसराइल ईरान ये सारी चीज़ें अभी चल रही है। तो अभी क्या है कि एकदम से आप पैसा ना इन्वेस्ट करें, थोड़ा पैसा बचा कर रखें। मान लो कोई शार्प फॉल आता है काफ़ी ऐसी उम्मीद लगा रहे हैं कि भाई शार्प फॉल आएगा तो क्या है कि हमारे पास पैसा रहेगा, तो एकदम से पैसा इन्वेस्ट ना करें, थोड़ा बहुत रखें, ठीक है। जो आपने पहले इन्वेस्ट कर लिया, अभी जो गिरावट आई थी उसके अंदर दस पंद्रह परसेंट बीस परसेंट कर लिया है, अभी ठीक बात है। बाकी अभी अस्सी परसेंट जो है बचा के रख लीजिए और मान लो गिरावट आती है तो उसमें काम आएगा पैसा। अब ये जरूरी नहीं है गिरावट आए नहीं आए, ये तो आने वाले टाइम में पता चलता रहेगा, मैं आपको जानकारी देता रहूँगा, हमसे जुड़े रहिए। तो दोस्तों आज दूसरा दिन था गरुड़ा कंस्ट्रक्शन के आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। दूसरे दिन ये अच्छा सब्सक्राइब हुआ है, मतलब खराब सब्सक्रिप्शन नहीं है, मतलब ओवरऑल ये फुल्ली सब्सक्राइब तो हो ही चुका है, पहले ही दिन हो गया था। चार पॉइंट बारह गुना, फोर पॉइंट वन टू टाइम्स ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है। सात सौ उन्नासी करोड़ रुपए के आसपास इस आईपीओ पर लगे हैं टोटल दो दिन के अंदर। क्यूआईबी पोर्शन को छोड़ दें तो बाकी सारे पोर्शन फुल्ली सब्सक्राइब हो चुके हैं। क्यूआईबी पोर्शन भी लगभग अब फुल्ली सब्सक्राइब होने के करीब ही है, बट कल की तारीख में ये फुल्ली सब्सक्राइब हो जाएगा और कल की तारीख में क्यूआईबी से भी अच्छे सब्सक्रिप्शन की उम्मीद है। बट ओवरऑल अगर देखें तो रिटेल पोर्शन, एनआईआई पोर्शन या क्यूआईबी पोर्शन सभी से देखा जाए तो कम डिमांड देखने को मिल रही है। एंकर लिस्ट भी ठीक ठाक आई है, इतनी ज़बरदस्त एंकर लिस्ट आप नहीं कह सकते हैं। तो अब अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए? सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से हमारे चार पैरामीटर्स देख लेते हैं, जिसको मैं जैज पैरामीटर्स भी कभी कभार कह देता हूँ। तो सबसे पहले जीएमपी, जीएमपी अभी कम चल रही है, ठीक है, कहीं जीरो परसेंट है, कहीं पाँच परसेंट भी, मतलब जो लोकल ब्रोकर्स है कहीं पाँच परसेंट प्रीमियम देने को तैयार है हाईएस्ट, इससे ज़्यादा नहीं। बाकी लगभग जीरो परसेंट ही इसकी जीएमपी बता रही है आज की तारीख में। बाद में चढ़ जाए या बाद में कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए वो तो अलग चीज़ है, उसका मैं कुछ नहीं कह सकता। बट आज की डिमांड तारीख में जो डिमांड है वो मतलब नो डिमांड बता रही है इस आईपीओ की, मतलब हाईएस्ट आप कह सकते हैं पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं है। दूसरा सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन ठीक ठाक मिल रहा है, इतना ज़बरदस्त रिस्पांस नहीं है, ठीक ठाक सब्सक्रिप्शन है और हाँ ख़राब भी सब्सक्रिप्शन नहीं है। तीसरा है एंकर लिस्ट, एंकर लिस्ट इतनी अच्छी नहीं आई है, ना कोई बड़े म्यूचुअल फंड हाउसेस शामिल है, ना कोई बड़े एफआईआई शामिल है, ठीक ठाक एंकर लिस्ट कह सकते हैं। वैल्यूएशंस, वैल्यूएशंस भी पीयर्स के मुकाबले सस्ती नहीं है, महंगी वैल्यूएशंस ही लेके आ रहे हैं, थोड़ी और सस्ती करते तो बढ़िया रहता। पीई वाइज देखें या प्राइस टू बुक के हिसाब से भी देखें तो महंगी वैल्यूएशंस है। तो ओवरऑल अगर देखें तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से थोड़ा बहुत रिस्क नज़र आ रहा है। हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से दस परसेंट प्रॉफिट की उम्मीद कर सकते हैं, इससे ज़्यादा तो नहीं। बाकी लग रहा है कि भाई ज़्यादा डिमांड नहीं है, इस हिसाब से लिस्टिंग गेंस की संभावनाएं जो है कम नज़र आ रही है। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करते हैं कि भाई अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। देखिए पॉजिटिव्स नेगेटिव्स बता देता हूँ और देखिए दोस्तों डिसीजन आपको अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही बनाना है। पॉजिटिव्स की बात करें तो पॉजिटिव्स में डेट फ्री कंपनी है, ये बहुत अच्छी बात है कि डेट फ्री है। R O E, R O C वगैरह बढ़िया है, return on equity, return on capital employed काफ़ी बढ़िया है, प्रॉफिट मार्जिन इसके काफ़ी अच्छे हैं और चौदह सौ करोड़ रुपए के ऑर्डर इसके हाथ में है अभी। तो ये कुछ इसकी अच्छी बातें हैं। फिर नेगेटिव्स क्या है? नेगेटिव्स में यह है कि रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। मतलब रेवेन्यू में जो एक ग्रोथ होती है ना, मतलब एक साल दस रुपया कमाया, अगले साल बारह, उससे अगले साल चौदह रुपये, ऐसा नहीं हो रहा है। एक साल दस रुपये है तो फिर अगले साल आठ रुपये है, फिर वापस अगले साल नौ रुपये है, इस तरह से इसका रेवेन्यू जनरेशन हो रहा है। तो ये क्या है कि ऐसी चीज़ों को मार्केट थोड़ा कम पसंद करता है। जनरली ग्रोथ ऐसे दिखती है ना, वही चीज़ें मार्केट को पसंद आती है। ये मैं जो मार्केट की टेंडेंसी है जनरल वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो मतलब अपने पीयर्स के मुकाबले जो ग्रोथ है वो ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है। फिर इसकी वैल्यूएशंस वो भी सस्ती नहीं है, इतनी अट्रैक्टिव नहीं है, थोड़ी सी हाई नज़र आ रही है। बाकी छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, उसका तो रिस्क है ही। स्मॉल कैप में ग्रोथ अपॉर्चुनिटी भी ज़्यादा होती है, बट काफ़ी चीज़ें क्या है कि पॉजिटिव होती है तब ग्रोथ अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है। कुछ चीज़ें अगर नेगेटिव होगी जो मतलब वैल्यूएशंस वगैरह हैं, तो क्या है कि इसकी ग्रोथ पर इम्पैक्ट थोड़ा बहुत पड़ सकता है। और उसके अलावा इसका एक पी के एच वेंचर्स इसी मतलब ग्रुप का एक और आईपीओ आया था, वो उसको सब्सक्रिप्शन वगैरह कम मिला था, इस कारण उन्होंने वापस आईपीओ को जो विड्रॉल कर दिया, तो ये भी थोड़ा इफेक्ट देखने को मिला। बाकी इस आईपीओ को तो अच्छा सब्सक्रिप्शन मिला है। तो ओवरऑल अगर देखें तो डिमांड कम है। अगर जीएमपी वगैरह भी अच्छी होती, मतलब ग्रे मार्केट के अंदर कुछ डिमांड भी होती, तो भी थोड़ा सोच सकते थे लिस्टिंग गेंस के हिसाब से। बाकी ये भी ओवरऑल जो डिमांड है वो कम नज़र आ रही है, मतलब रिस्क नज़र आ रहा है। मान लो ऐसा होगा कि भाई एक तुक्का लगाने जैसा है कि पाँच दस परसेंट मिल भी जाए या नहीं भी मिले, ऐसा है। पर्सनली मैं तो अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसके अंदर फ़ायदा नहीं होगा, हो भी सकता है, बट ओवरऑल जो डिमांड है वो कम है, ओवरऑल जो रिस्क है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। बाकी डिसीजन आपको अपनी रिस्क अपना एनालिसिस लगा के बनाना है। आप लोग क्या करेंगे, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। और बाकी कल क्या है कि थोड़ी हेल्प के लिए आप क्यू आई बीज़ का सब्सक्रिप्शन देख सकते हैं। क्यू आई बीज़ अगर बढ़िया सब्सक्राइब करते हैं, मतलब बम्पर सब्सक्रिप्शन आता है क्यू आई बीज़ की तरफ से, तो थोड़ा बहुत फ़ायदा हो सकता है। तो मैं क्यू आई बीज़ का सब्सक्रिप्शन का अपडेट आपको कर दूंगा Telegram और WhatsApp चैनल पर, तो इसलिए Telegram WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। फिर दोस्तों Hyundai IPO की डिटेल्स आ गई है, मतलब काफ़ी लोगों को पता ही है कि Hyundai IPO की डिटेल्स आ गई है, काफ़ी लोगों को प्राइस बैंड मार्केट और सारी चीज़ें पता है। और काफ़ी लोग देखिए पहले कमेंट कर रहे थे कि भाई पच्चीस हज़ार नौ सौ सत्तानवे करोड़ या पच्चीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे करोड़, मतलब चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे करोड़ का इश्यू साइज आ गया है, प्राइस बैंड डिसाइड कर लिया था सत्रह सौ अट्ठावन रुपये। मतलब लोग ऐसे फिक्स करके बैठे थे कि ये हैं, मतलब कैलकुलेशन लगा ली थी। बट मैंने कहा था कि अभी फिक्स चीज़ नहीं है, मैंने पहले भी कहा था, काफ़ी लोग सोचे थे बस फिक्स हो गया है पच्चीस हज़ार करोड़ का आएगा वो सब हो, ऐसा नहीं होता है। जब तक आर एच पी वगैरह फाइल नहीं होती है, जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं होता है, तब तक कुछ भी चीज़ें फिक्स नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है चीज़ें। तभी आईपीओ 15 से लेकर 17 अक्टूबर के बीच में ओपन रहेगा। फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। प्राइस बैंड रखा गया अठारह सौ पैंसठ रुपये से लेकर उन्नीस सौ साठ रुपये के बीच में। हाँ, ये सही बात है कि जो उन्होंने कैलकुलेशन लगाया था वो सही था, बट क्या है कि इश्यू साइज जो है अभी इसके अंदर चेंज हो गया है। लॉट साइज है सात शेयर्स का और इसके अंदर जो इश्यू साइज है सत्ताईस हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ रुपए का। और पहले इश्यू साइज लोग बता रहे थे कि भाई पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए के आसपास, क्योंकि मार्केट में यही न्यूज़ फैल रही थी। और ये पूरा का पूरा ओ एफ एस है, ऑफर फॉर सेल। एम्प्लॉयज़ को जो डिस्काउंट दिया गया था एक सौ छियासी रुपये का, रिटेल पोर्शन पैंतीस परसेंट का और लिस्टिंग डेट है बाईस अक्टूबर को। बाईस अक्टूबर को ये शेयर मार्केट के अंदर लिस्ट हो जाएगा। एक लॉट मतलब हमें तेरह हज़ार दो सौ सत्तर रुपये इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। इसके अंदर जो प्रमोटर्स है सत्रह पॉइंट पचास परसेंट की हिस्सेदारी सेल करने वाले हैं, पीछे बयासी पॉइंट पचास परसेंट की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी रह जाएगी। फिर उसके बाद मुझे लगता है और भी सेवेंटी फाइव परसेंट तक करनी है तो और भी एफ पी ओ वगैरह कुछ भी लेके आ, आ जाएंगे, भाई एंकर प्लेसमेंट वगैरह कुछ भी करके और भी सेल करेंगे, बाद में सेल करेंगे हो सकता है, अभी इतना ही सेल कर रहे हैं। बट ये जो वैल्यूएशंस है बहुत महंगी है, मतलब जिस हिसाब से कंपनी को वैल्यूएशंस दी है, पता नहीं कौन डिसाइड करता है ऐसे क्यों, कैसे मंजूरी मिल जाती है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिनको ऐसे ही मंजूरियाँ मिल रही है और इतनी ज़्यादा वैल्यूएशंस। अभी नई टेक कंपनीज को तो बहुत ज़्यादा वैल्यूएशंस मिल रही है। जोमेटो देख लीजिए, अभी स्विगी देख लीजिए, ऐसे कितने ही मामाअर्थ के आईपीओ आए हैं, सबको मतलब इतनी ज़्यादा वैल्यूएशंस दे रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि वाकई में क्या ये वैल्यूएशंस इतनी डिजर्व करते हैं, मुझे तो नहीं लगता है। बाकी ओवरऑल प्राइस बैंड वाइज या पीई वाइज भी इसकी वैल्यूएशन सस्ती नहीं है, बहुत ही महंगी वैल्यूएशंस ये लेके आ रहे हैं। और अगर ग्लोबली देखें Hyundai का जो शेयर्स लिस्टेड हैं वो इससे काफ़ी सस्ती वैल्यूएशंस पर लिस्टेड है, तो ये तो बहुत महंगी वैल्यूएशंस पर लेके आ रहे हैं। मतलब ऐसा ऐसी खबर है कि भाई पाँच गुना महंगी वैल्यूएशंस हैं इंडियन मार्केट के अंदर जो लिस्ट करवा रहे हैं। और ज़्यादा डिटेल्स मैं रिव्यू वाले वीडियो के अंदर सारी चीज़ें क्लियर करूँगा आपके। रिव्यू वाला वीडियो कल तक आपको मिल जाएगा, इसीलिए हमसे जुड़े रहिए। जीएमपी लगभग पाँच से सात परसेंट के बीच में बता रही है। आप मान के चल सकते हैं कि भाई सौ से डेढ़ सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से बता रही है। अगर डेढ़ सौ भी अभी मान के चले, मैक्सिमम मान के चलते हैं, तो सात शेयर्स का लॉट है, एक हज़ार पचास रुपये जैसा अंदाजन फ़ायदा देखने को मिल रहा है, लगभग सात परसेंट के आसपास जीएमपी है। तो अभी डिमांड तो कम है, क्योंकि देखिए इतना बड़ा इश्यू साइज है, डिमांड कम होनी ही है, वैल्यूएशंस भी हाई है। बाकी देखिए ऐसा है कि एंकर लिस्ट वगैरह बढ़िया आएगी और हो सकता है थोड़ी बहुत हल्का फुल्का लिस्टिंग गेंस भी मिल जाए। और जनरली बड़े आईपीओ फेल ही हुए हैं, ठीक है, मतलब थोड़ा बहुत लिस्टिंग गेंस मिल गया फिर डाउन आ जाते हैं आईपीओ जनरली ऐसा हुआ। आप देखते हैं Hyundai IPO इसको पास कर पाता है या नहीं कर पाता है। जो बड़े आईपीओज हैं वो जनरली फेल हुए हैं और इसको जो मिथ है, जो ये जो भी बना हुआ है मार्केट के अंदर, इसको तोड़ पाता है Hyundai IPO, नहीं तोड़ पाता। देखते हैं क्या होता है। आपको क्या लगता है कमेंट करके बता दीजिएगा। दोस्तों तीन दिन जो RBI Monetary Policy Comity की मीटिंग चल रही थी सात आठ नौ अक्टूबर को, तो इसके अंदर जो रेपो रेट है उसको अनचेंज रखा गया है। अनचेंज रखा गया, काफ़ी बढ़िया बात है, बड़ा ही नहीं है। अब देखिए जो ई एम आईज जो लोग भर रहे हैं या जो लोग पैसा उठाते हैं ब्याज पे, तो वो सेम रहेगा, मतलब उनका ब्याज दर वगैरह बढ़ेगा नहीं, सेम रहेगा, ये अच्छी बात है।
हाँ, थोड़ा रेट कट हो जाती, घटा देते तो और बढ़िया रहता, मतलब मार्केट में थोड़ा इनफ्लो आ जाता और बढ़िया पैसा मार्केट में लिक्विडेट होता, तो क्या है कि स्टॉक मार्केट पर भी हमें कुछ असर देखने को मिलता। पर ठीक है, अनचेंज रखा गया है। उम्मीद है कि आने वाले क्वार्टर्स में इसका रेट कट होने की संभावनाएं हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कशन हुई है, मतलब आरबीआई की जो ये मीटिंग थी उसके अंदर, बट स्टॉक मार्केट से रिलेटेड जो छोटी न्यूज़ थी मैंने वो मैंने आपको बता दी। फिर दोस्तों अपकमिंग आईपीओस की बात करें तो जिंका लॉजिस्टिक्स जो फ्लिपकार्ट बैक्ड कंपनी है, मतलब फ्लिपकार्ट का सपोर्ट है इसको, तो जिंका लॉजिस्टिक्स को भी मंजूरी मिल गई है एनएसडीएल के आईपीओ के साथ। तो ये आईपीओ भी जल्दी ओपन होते हुए देखने को मिल सकता है। कल भी मैंने आपको इसकी जानकारी दी थी। फिर स्टैंडर्ड ग्लास लाइनिंग, ये स्टैंडर्ड स्पेशलाइज इंजीनियरिंग इक्विपमेंट बनाती है फार्मा सेक्टर के लिए, केमिकल सेक्टर के लिए, तो इसको भी मंजूरी मिल गई है और ये आईपीओ भी जल्दी ओपन होते हुए देखने को मिल सकता है। अपकमिंग आईपीओज काफ़ी अच्छे अच्छे हैं, क्वालिटी क्वालिटी आईपीओज आ रहे हैं। तो ये हैं अपकमिंग आईपीओज जो आ सकते हैं। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। हमसे जुड़े रहिए, Telegram, WhatsApp channel, free demat account, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।